Hello friends, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार यूट्यूब चैनल Fresher classes में। तो आइए आज इंग्लिश का सेट नंबर इक्कीस स्टार्ट करते हैं। आपका यहाँ क्या है, ईडियम फ्रेज आपको पहचान करना है, ठीक ना। ईडियम फ्रेज तो क्या बोल रहा है, the ball is in your court. क्या है, the ball is in your court. इसका HINDI अर्थ क्या होता है, the ball is in your court का मतलब होता है अब तुम्हें अब तुम्हें निर्णय लेना है कि आगे क्या करना है। अब तुम्हें निर्णय लेना है कि आगे क्या करना है, ठीक ना। The ball in your court का यही अर्थ होता है, ठीक। तो इसका अर्थ देख लेते हैं कि इस चारों ऑप्शन में किसका अर्थ ये निकल रहा है। It is up to you to make the next move, you have got a fantastic opportunity. B नहीं होगा। You will be blamed, दोष थोड़ा देना है, ब्लेम मतलब दोष देना, ये नहीं होगा। You have been put into a dilemma, ये भी नहीं होगा। तो ऑप्शन ए का राइट ए हो जाएगा, क्योंकि इसी का अर्थ निकल रहा है। अब तुम्हें निर्णय नहीं ले अब तुम्हें निर्णय लेना है कि आगे क्या करना है। It is up to, ये आप तुम पर है कि to make the next move, अगला डिसीजन क्या होगा, है ना। तो ऑप्शन ए आपका राइट हो गया। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> यहाँ पर आपको एक्टिव या पैसिव वॉइस जो भी दिया पहचानना है और उससे या पैसिव होगा या एक्टिव वॉइस होगा वो आपको निर्णय करना है, ठीक है, चारों ऑप्शन में। तो देख लेते हैं, was was writing a note to her boss, तो ये किस टेंस में है, ये आपका एक्टिव वॉइस में। किस टेंस में है, एक्टिव वॉइस में है। तो इसका क्या निकालना होगा हमको, पैसिव वॉइस में। चारों ऑप्शन में आपको पैसिव वॉइस खोजना है। तो हम जब भी एक्टिव से पैसिव या पैसिव से एक्टिव करते हैं तो हमारा इसमें पता है कि इसमें नो टेंस चेंज होता है, मतलब टेंस का वॉइस में चेंज नहीं होता, यही जानते हैं। तो देखिए ये हमारा एक्टिव वॉइस में है, तो यहाँ पर हमारा सब्जेक्ट ये ऑब्जेक्ट यहाँ पर क्या एक्टिव वॉइस का ऑब्जेक्ट क्या है, a note to her boss. तो यहाँ पर ए नोट जो है आपका क्या है, ऑब्जेक्ट है, जो एक्टिव वॉइस के लिए क्या बन जाएगा, सब्जेक्ट बन जाएगा। तो देखिए a note a note a note a note, ठीक है, हो गया ए नोट, ये पैसिव वॉइस बना रहे हैं, ठीक है, ए नोट हो गया। अब देखिए एक्टिव वॉइस का टेंस पहचानना है हमको। वाज राइटिंग है, वाज राइटिंग, वाज राइटिंग का मतलब क्या हो गया, ये है पास्ट कंटिन्यूअस में है, किस में है, पास्ट कंटिन्यूअस में है। तो हमारा परफेक्ट का भी टेंस क्या होगा, पास्ट कंटिन्यूअस ही होगा, ठीक ना। ध्यान से सुनिएगा, मैं शॉर्ट लिख रहा हूँ। तो पास्ट कंटिन्यूअस होगा तो वाज राइटिंग का क्या हो जाएगा, वाज रिटर्न, we three तो नहीं होगा क्योंकि इसका मैं लिख देता हूँ, ये हटाइए, मैं इसका स्ट्रक्चर आपको लिख देता हूँ कि एक्टिव वॉइस जो है हमारा पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में है, तो इसका जब हम पैसिव वॉइस बनाएंगे, इसका जब हम क्या बनाएंगे, पैसिव वॉइस बनाएंगे, तो वो उसका जो फॉर्मेट होगा वो subject plus was were plus being plus V three plus by plus object होगा, यही होता है फॉर्मेट। तो देखते हैं इससे मिलता जुलता क्या है, वाज रिटर्न, यहाँ तो क्या होता है बीइंग प्लस we three होना चाहिए, तो ये गलत, वाज के बाद बीइंग नहीं आया, बीइंग आना चाहिए। यहाँ देखिए वाज रोट है, ये we to आ गया जबकि हमको we three चाहिए, तो ये भी गलत। Was being written by Mariam to her boss, ये सही लग रहा है। वाज रिटर्न, ये we three आ गया लेकिन बीइंग नहीं आया, तो ये भी गलत, तो ऑप्शन आपका राइट सी हो गया, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं, ईडियम, यहाँ पर भी आपको एक ईडियम दिया हुआ है, उसका अर्थ पहचानना है। To cut both end, to cut both end का मतलब क्या होता है, दोनों पक्षों या पहलुओं का समर्थन करना। इसका मतलब क्या होता है, दोनों पक्षों या पहलुओं का समर्थन करना, ठीक ना, दोनों पक्षों या पहलुओं का समर्थन करना होता है, ठीक ना। तो क्या होता है, to reject all agree argument, to argue in support of both end, है ना, दोनों पक्षों का, तो both end option B right हो गया, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं, choose the correct meaning of the following idioms, यहाँ भी आपको इडियम्स खोजना है। To get away with, to get away with का मतलब क्या होता है, इसका HINDI बच निकलना। क्या होता है, बच निकलना। क्या होता है, बच निकलना। तो इसका अर्थ देखते हैं चारों ऑप्शन में किसका अर्थ हो रहा है बच निकलना। To go away from home, to escape from something, to finish an assignment, to go to an unknown place. तो इसका अर्थ हो गया B, to escape from, escape मतलब क्या, बच कर निकलना, एस्केप मतलब बच कर निकलना, फ्रॉम समथिंग कोई चीज़ से क्या हुआ, बच कर निकलना, तो सही अर्थ दे रहा है, तो ऑप्शन बी आपका राइट हो गया। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, आपको फिल इन the, यहाँ पर फिल इन the blanks है, उसमें आपको राइट ऑप्शन चूज करना है, ठीक ना। Dash example help understand a concept better, example है एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के आगे क्या है, आपको इसमें से आर्टिकल खोजना है। तो ई के लिए क्या लगेगा, एन लगेगा, तो आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि आपका वॉवेल क्या होता है, V O W E L, vowel पांच होते हैं, जो कौन कौन होते हैं, ए ई आई ओ यू. तो जो हमारा वॉवेल साउंड होता है उसके लिए कौन सा आर्टिकल लगता है, कौन सा आर्टिकल का यूज करते हैं, एन आर्टिकल का यूज करते हैं। और कॉन्सोनेंट जो होता है उसके लिए ए का यूज करते हैं। तो यहाँ वॉवेल है, यहाँ पर एग्जाम्पल का आगे वाला लेटर क्या है, ई है, ई हमारा एक वॉवेल है, तो वॉवेल के लिए हम किसका यूज करेंगे, किस आर्टिकल का यूज करेंगे, एन का। तो आपका ऑप्शन यहाँ से राइट सी हो जाएगा। ये तो बहुत सिंपल था। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर select the correct passive form of the given sentence. आपको मतलब ये सेंटेंस दिया हुआ है एक्टिव वॉइस में, इसका आपको पैसिव खोजना है, ठीक ना। तो खोज लेंगे। <clears throat> क्या बोल रहा है, the prisoners of this jail have woven this carpet, ये आपका एक्टिव वॉइस में है। The prisoner आपका सब्जेक्ट है, of this jail, of preposition का ये ऑब्जेक्ट है, have woven, have woven का मतलब ये किस में है, present, have woven present perfect tense में है। तो इसका जब हम पैसिव वॉइस बनाएंगे तो टेंस तो चेंज होता है नहीं वॉइस में, तो ये क्या चल किस में चल जाएगा, पास्ट परफेक्ट टेंस में चला जाएगा, ठीक है ना। इसका स्ट्रक्चर क्या होता है पास्ट परफेक्ट टेंस का, subject plus had plus subject plus had plus, oh sorry tense थोड़ी चेंज होगा, टेंस चेंज नहीं होता है। देखो मैं यहाँ गलत बता रहा था, यहाँ पर ये भी प्रेजेंट में होगा, क्योंकि याद रखिएगा जब हम वॉइस बनाते हैं तो एक्टिव से पैसिव या पैसिव से एक्टिव बनाते हैं तो उसमें टेंस चेंज नहीं होता है। तो यहाँ एक्टिव में अगर प्रेजेंट है तो पैसिव में भी प्रेजेंट में ही चलेगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हैव या has plus been plus V three plus by plus object होगा, ठीक ना। तो देख लेते हैं कहाँ पर ऐसा है। तो इस इस सेंटेंस का पहले ऑब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट एक्टिव वॉइस का ऑब्जेक्ट ये है और ये जाके पैसिव वॉइस में सब्जेक्ट बनेगा। तो यहाँ the prisoner से यूज हो गया, ये गलत। This carpet, तो this carpet यहाँ तो दिख रहा है लेकिन हमारा दो ऑप्शन नहीं दिख रहा है, यहाँ पर दो ऑप्शन हमको खोजना पड़ेगा। तो this carpet है, ठीक है, यहाँ एक्टिव वॉइस का जो ऑब्जेक्ट है उसको सब्जेक्ट बनाया है, वो यहाँ वर्ब का कितना दूसरा रूप आ गया, तो ये we to आ गया, तो ये पास्ट हो गया, लेकिन पास्ट तो हमको जाना है, हमको पैसिव प्रेजेंट में रहना है, तो ये भी गलत हो गया। तो ऑप्शन जो है ना आगे जो होगा ऑप्शन वो सही हुआ होगा, तो ऑप्शन देख लेते क्या था ऑप्शन। तो ठीक है, ऑप्शन तो कट गया है पी डी एफ बनाने समय, तो कोई बात नहीं, हम लोग सीधा आंसर लिख लेते हैं इसका, ठीक ना। तो आंसर लिखेंगे, वही आंसर आना चाहिए इसका सही। तो देखिए यहाँ पर मैं इंक बदल लेता हूँ। These carpet क्या होगा, सब्जेक्ट होगा पैसिव वॉइस का, तो these carpets, ठीक है। आप देखिए उसके बाद क्या आएगा, these carpet हमारा क्या है, प्लुरल है क्योंकि एस लगा हुआ है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हैव आ जाएगा, these carpet have. और उसके बाद क्या आना चाहिए, बीन आना चाहिए, तो बीन। उसके बाद वर्ब का कितना आना चाहिए, तीसरा रूप आना चाहिए, तो बीन बोवेन। बोवेन के बाद क्या आना चाहिए, बाय, बाय। अब उसके बाद क्या आना चाहिए, ऑब्जेक्ट। तो एक्टिव वॉइस, एक्टिव वॉइस का जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पर पैसिव वॉइस में क्या बन जाएगा, ऑब्जेक्ट बन जाएगा। तो the prisoners, ठीक है, the the prisoners of this jail, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन ये राइट हो जाएगा, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर भी आपको ईडियम फ्रेज खोजना है, ठीक है ना। जैसे living in a fool's paradise, living in a fool paradise का मतलब क्या होता है, झूठी अभिलाषा, झूठी अभिलाषा। Living in a fool paradise मतलब झूठी अभिलाषा। तो देख लेते हैं इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा। To be fooled by someone, किसी के द्वारा आपको मूर्ख बनाया गया, ये नहीं होगा। To live in a world of imagination, मतलब काल्पनिक दुनिया में रहना, नहीं। To believe wrongly that you that your situation is good, हाँ ये है कि तुम्हारा सिचुएशन अच्छा है लेकिन तुम बिलीव कर रहे हो क्या गलत चीज़ में, ऐसा कुछ अर्थ आ रहा है, तो ये है झूठी अभिलाषा। तो ऑप्शन सी राइट हो गया। आगे का हम देखेंगे नहीं, जब हमारा ऑप्शन मिल गया तो आगे का ऑप्शन पे डिस्कशन करना व्यर्थ है। आगे बढ़ते हैं, आपको correct indirect form of the given sentence खोजना है, मतलब ये आपका नरेशन दिया हुआ है, ठीक ना। तो ये आपका डायरेक्ट स्पीच है, इसका आपको इनडायरेक्ट स्पीच करना है, यही ना। और नरेशन में याद रखिएगा टेंस का चेंज होता है, लेकिन वॉइस में टेंस का चेंज नहीं होता है, नरेशन में टेंस का चेंज होता है। तो ये आपका इन्वर्टेड कॉमा के अंदर ये वाला सेंटेंस है और ये आपका रिपोर्टिंग वर्ब। तो रिपोर्टिंग वर्ब हमारा पास्ट में है, सेड से पता चला। देखिए the gardener said to the children please do not pluck any flower. तो यहाँ पर गार्डनर क्या कर रहा है, यहाँ पर जो हमारा गार्डनर है बच्चों से क्या कर रहा है, बच्चों से आग्रह कर रहा है, एक तरह का क्या कर रहा है, आग्रह करता दिख रहा है, मतलब रिक्वेस्ट करता हुआ दिख रहा है, ठीक ना। अगर रिक्वेस्ट कर रहा है तो इसका मतलब क्या बनेगा, ऑर्डर थोड़ा दे रहा है, गलत। टोल्ड कह थोड़ा रहा है, गलत। रिक्वेस्ट कर रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है, ठीक है। आप देखिए रिक्वेस्ट कर रहा है, और जब रिक्वेस्ट आ जाता है तो हम लोग जब भी जानते हैं कि अगर आग्रह या रिक्वेस्टेड वाला सेंटेंस होता है तो उसके बाद रिक्वेस्ट अगर आ गया तो उसके बाद हम लोग उस सेंटेंस में आगे प्लीज़ का यूज नहीं करते, प्लीज़ का यूज नहीं करते हैं। तो यहाँ पर प्लीज़ देखिए यूज कर दिया, तो ये ऑप्शन गलत, तो बचा ऑप्शन सी ओनली सही। देखिए कितना आसान था। आगे बढ़ जाते हैं। Fill in the blanks with most appropriate word. आपको सही ऑप्शन से खाली जगह को भरना है। Dash of of adulterated food stuff being sold in the market. क्या कहना चाह रहा है कि बाजार में बाजार में में बाजार में बिक रही क्या मिलावटी खाद्य पदार्थ। एडल्ट्रेट मतलब A D U L T E R A T E D, adulterated का मतलब होता है मिलावटी, ठीक है। फूड मतलब खाद्य और स्टफ मतलब सामग्री, ठीक है। तो क्या बोल रहा है कि जो हमारा मार्केट में खाद्य पदार्थ जो बिक रहा है वो कैसा बिक रहा है, मिलावटी बिक रहा है, उससे हमको क्या रहना है, उससे हमको सावधान रहने की ज़रूरत है, उससे हमको क्या रहने की ज़रूरत है, सावधान रहने की ज़रूरत है, ठीक है ना। तो सावधान का मतलब क्या होता है इंग्लिश में, बी वेयर। तो ऑप्शन आपका राइट हो गया बी, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। Pick out the non finite verb. आपको यहाँ पर नॉन फिनाइट वर्ब खोजना है, ठीक है ना। तो नॉन फिनाइट वर्ब खोजने का क्या मैंने बताया था आपको, थ्योरी मैंने बहुत बार बताया है। तो यहाँ पर देखते हैं दा हमारा क्या है, दा हमारा एक तरह ये भी है, दा हमारा क्या है, आर्टिकल है, तो ये तो होगा नहीं। ब्रोकन मिरर, मिरर मिरर क्या है हमारा, नाउन है। यहाँ पर आया है ब्रोकन, ब्रोकन इसका मतलब क्या है, एडजेक्टिव है। लेकिन देखिए ये क्या है, एडजेक्टिव तो है लेकिन ये वर्ब प्लस ईडी है, मतलब वर्ब का तीसरा रूप है। और सेंटेंस में जब वर्ब का तीसरा रूप नाउन की विशेषता बताने लगा तो ये क्या कहलाएगा, एडजेक्टिव। और एडजेक्टिव जो होता है वो हमारा क्या होता है, पार्टिसिपल होता है। और पार्टिसिपल हमारा क्या होता है, नॉन फिनाइट वर्ब होता है। तो हमारा यहाँ पर ब्रोकन जो है क्या है हमारा, ब्रोकन नॉन फिनाइट वर्ब है। तो यहाँ यहाँ भी ब्रोकन है और यहाँ भी ब्रोकन है, ये दोनों ऑप्शन ख़त्म। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर एक डिस्टॉर्टेड है, डिस्टॉर्टेड मैनर, मैनर क्या है, एक तरह का नाउन है, है ना, और नाउन की विशेषता बता रहा है कौन, डिस्टॉर्टेड। तो सेम यही चीज़ बन गया कि डिस्टॉर्टेड मैनर, मैनर आपका नाउन है और नाउन की विशेषता डिस्टॉर्टेड एडजेक्टिव है, जो हमारा क्या है, पार्टिसिपल है, क्योंकि डिस्टॉर्टेड में ईडी लगा हुआ है, मतलब वर्ब प्लस ईडी का मतलब we three, और ये किसके तरह वर्क कर रहा है, एडजेक्टिव की तरह। एडजेक्टिव पार्टिसिपल होता है और पार्टिसिपल क्या होता है, नॉन फिनाइट वर्ब होता है। तो आपका इसलिए ऑप्शन क्या हो गया, ब्रोकन और डिस्टॉर्टेड आपका नॉन फिनाइट वर्ब का एग्जाम्पल हो गया। आगे बढ़ जाते हैं, which punctuation mark is also called period. कौन से पंचुएशन मार्क को पीरियड बुलाया जाता है, बताइए बताइए कौन से। तो आंसर हो जाएगा फुल स्टॉप, कि किसको बताते हैं, फुल स्टॉप को। आगे बढ़ते हैं, underline word in the given sentence, which kind of a verb is the underline word in the given sentence. जो आपका अंडरलाइन वर्ड किया गया है यहाँ पर, ठीक ना, उसका वर्ब पहचानना है कि उसका क्या वर्ब है। तो देखिए, the door softly he left never to return again, close the door softly he never left to return again. क्या लग रहा है, the door, the door हमारा क्या है, नाउन है, और नाउन की विशेषता बताने के लिए यहाँ पर क्लो कौन है, क्लोजिंग। जो क्लोजिंग, अगर नाउन की जो विशेषता बताता है आगे आकर, वो उसे क्या कहते हैं, एडजेक्टिव। एडजेक्टिव उसे, उसे कह रहे हैं, तो एडजेक्टिव हमारा क्या होता है, पार्टिसिपल होता है। कैसा पार्टिसिपल होता है, जब भी प्लस I N G लगा हो तो वो प्रेजेंट पार्टिसिपल कहलाता है। वो क्या कहलाता है, प्रेजेंट पार्टिसिपल। तो यहाँ पर क्लोजिंग में C L O S E plus I N G लगा हुआ है, तो क्लोजिंग लगा हुआ है, तो ये हमारा क्या हो गया, एक तरह का पार्टिसिपल है जो एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है नाउन की विशेषता बताने का, तो वो प्रेजेंट पार्टिसिपल होगा। तो फिनाइट तो होगा ही नहीं, खत्म। Non finite verb a gerund, gerund नहीं है, नॉन फिनाइट वर्ब ए पार्टिसिपल है, तो ऑप्शन सी राइट होगा। ऑप्शन डी ऐसे छट गया, तो ऑप्शन सी राइट हो गया। आगे बढ़ जाते हैं, Select the most appropriate option to fill in the blanks. आपको खाली जगह में सही ऑप्शन चूज करके भरना है। If the neighbours had not dash food we might have starved. क्या कहना चाह रहा है HINDI में, अगर पड़ोसियों ने अगर अगर पड़ोसियों ने पड़ोसियों ने खाना अगर पड़ोसियों ने खाना ना दिया होता तो अगर पड़ोसियों ने खाना ना दिया होता, यही आ रहा है आंसर। तो we might ना दिया होता तो शायद हम माइट भूखे स्टार्व्ड भूखे मर जाते, ठीक ना। तो यहाँ पर किसका मतलब स्टोलन का मतलब होता है चोरी करना होता है, एडेड मतलब जोड़ना, थ्रोन मतलब फेंकना, प्रोवाइडेड का मतलब क्या होता है उपलब्ध करना या हो सकता है देना, ठीक ना। तो प्रोवाइडेड, तो यहाँ पर सही आंसर कौन भराएगा ऑप्शन बी, कि यदि पड़ोसियों ने खाना ना दिया होता तो शायद हम भूखे मर जाते, ठीक ना, समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। Select the most appropriate option to fill in the blanks. आपको खाली जगह में सही ऑप्शन चूज करना है। Many students are dash by the life of great leader. तो many students are dash by the life of great leader, बहुत सारे जो छात्र हैं वो महान नेताओं से क्या होते हैं, महान नेताओं के लाइफ से क्या होते हैं, इम, इम क्या होते हैं, इंटरेस्टेड होते हैं या इन्वॉल्व होते हैं, इन्फेक्टेड होते हैं या इंस्पायर्ड होते हैं। तो इंस्पायर्ड नहीं होते हैं, तो इंस्पायर्ड का मतलब क्या हो गया, प्रेरित करना। तो जो महान नेता होते हैं उसके जीवन से बहुत सारे स्टूडेंट क्या होते हैं, प्रेरित होते हैं, तो इंस्पायर्ड हो जाएगा यहाँ पर सही ऑप्शन, ठीक ना। इन्वॉल्व का मतलब होता है शामिल, शामिल होना, तो ये तो होगा नहीं। इन्फेक्टेड का मतलब क्या होता है, संक्रमित, तो ये भी नहीं होगा। इंट्रैक्ट इंटरेस्टेड, इंटरेस्टेड का मतलब होता है इच्छुक, तो इच्छुक थोड़े होते हैं। महान नेताओं के जीवनी से हम क्या होते हैं, प्रेरित होते हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Select the most appropriate option to fill in the blanks. आपको खाली जगह में सही ऑप्शन चूज करना है। A soft breeze blows as the sun dash in the distant waters. Hindi अगर समझते हैं तो क्या बोल रहा है, जैसे ही सूरज दूर सूरज दूर के जल में चमकता है एक नरम हवा चलती है, एक नरम हवा, तो नरम हवा का क्या होता है, सीमर्स, सीमर्स यहाँ पर आएगा, ठीक है ना। इसका मतलब क्या होता है, झिलमिलाना, ठीक ना, झिलमिलाना।
तो यहाँ पर सबसे सही ऑप्शन यही लग रहा है, तो यही भराएगा, ठीक ना, क्योंकि ग्लेज का मतलब क्या होता है, शीशा लगाना, तो ये तो होगा नहीं, ठीक ना। रैमीफाइज का मतलब होता है प्रभाव, प्रभाव डालता है, प्रभाव डालता, प्रभाव डालता है, इस तरह से कुछ इसका अर्थ निकलता है, ठीक ना। तो ये होगा नहीं, तो यहाँ पर सीमर्स सही होगा, ठीक ना। तो ऑप्शन सी राइट हो गया। आगे बढ़ते हैं, आपको डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच बदलना है, ठीक ना। यहाँ पर आपको ये डायरेक्ट स्पीच दिया हुआ है, इसको बदलना है किसमें, इनडायरेक्ट स्पीच में। विनीत सेड, विनीत टोल्ड, ठीक है, आई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, तो यहाँ पर विनीत टोल्ड अस that. अब विनीत क्या है, एक लड़का, लड़का मतलब ही, तो यहाँ पर क्या होना आएगा, ही, दे तो आएगा ना, आई ना आएगा, यू ना आएगा, तो ही एक ही में दिख रहा है, तो ऑप्शन ए राइट। देखिए कितना आसान है। आगे देखते हैं, फिल इन the blanks भरना आपको करेक्ट ऑप्शन के साथ। The cattle, cattle क्या होता है, कैटल दिखने में सिंगुलर, दिखने में सिंगुलर होता है, लेकिन ये होता क्या है, प्लूरल। अगर ये प्लूरल और ये क्या है, सेंटेंस में सब्जेक्ट है, तो ये जब प्लूरल है तो ये अपने साथ वर्ब कैसा लेगा, प्लूरल लेगा। तो यहाँ पर नहीं नहीं सही जा रहे कि गलत बता दिए, हाँ प्लूरल लेगा, तो यहाँ पर कौन होगा, आर हो जाएगा, ठीक है। वाज पास्ट है, हैज प्रेजेंट हो गया, और इज हमारा सिंगुलर हो गया। ये भी सिंगुलर ही होता है, ये भी सिंगुलर, ये भी सिंगुलर, सब ये सिंगुलर है, ये सिंगुलर है, ये सिंगुलर है, ये सिर्फ पास्ट का सिंगुलर है, तो ये सब नहीं होगा, हमारा आर होगा, क्योंकि हमको प्लूरल चाहिए, ठीक है ना। तो इस तरह से आपका हो गया, यहाँ पर आर भराएगा, ठीक है ना, क्योंकि हमारा कैटल क्या होता है, कैटल जो है हमारा कलेक्टिव नाउन होता है, और कलेक्टिव नाउन होने के कारण ये कैसा दर्शाता है, प्लूरल दर्शाता है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, आपको ईडियम फ्रेज खोजना है, ठीक है ना। A blessing in a disguised, a blessing in a disguise का मतलब क्या होता है, इसका अर्थ देख लेते हैं। एक अच्छी चीज़ जो पहले बुरी लगती है, इसका अर्थ क्या होता है, एक अच्छी चीज़ जो पहले बुरी लगती है, ये इसका अर्थ निकला, एक अच्छी चीज़ जो पहले बुरी लगती है। इस चारों ऑप्शन में देख लेते हैं इसका अर्थ दे रहा है कि नहीं। ब्लेसिंग ऑफ गॉड नहीं, गॉड गुड न्यूज़ नहीं, a bad things that seems good at first, आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, क्योंकि ये सही अर्थ दे रहा है, good things that seems bad at first.
दोनों सेम ही लग रहा है, तो यहाँ पर ऑप्शन कौन राइट हो जाएगा? ऑप्शन राइट डी होगा फ्रेंड्स। थोड़ा सा दोनों थोड़ा सेम ही लग रहा है, देख लेते हैं क्या अंतर है। आपका ऑप्शन राइट डी होगा। A bad things that seems good at first, एक बुरी चीज़, ओ इसका अर्थ निकल रहा है कि एक बुरी चीज़ शुरू में क्या लगती है, अच्छी लगती है, तो नहीं ऐसा थोड़ा है। क्या बोल रहा है कि अच्छी चीज़ जो एक अच्छी चीज़ जो पहले क्या लगती है, जो पहले बुरी लगती है, तो ये ये हुआ ना इसका अर्थ, ऑप्शन डी राइट हो गया। आगे बढ़ते हैं। What is the purpose of the comma in a sentence? Sentence में कॉमा का क्या यूज है? To end a sentence, sentence को ख़त्म करता है, नहीं। To set off less important detail, नहीं। टू आस्क अ क्वेश्चन, नहीं। To separate word in a list, हाँ लिस्ट को सेपरेट करने में मदद करता है। Fill fill up the blanks with the correct option, आपको सही ऑप्शन के साथ ये भरना है। India dash a big country, India क्या है यहाँ पर सब्जेक्ट है और ये सिंगुलर है, तो यहाँ पर क्या लेगा, सिंगुलर वर्ब लेगा। वर्ब कैसा लेगा, सिंगुलर लेगा। सिंगुलर कौन है, आर तो हमारा प्लुरल है, ये नहीं होगा। वेयर भी हमारा प्लुरल है, ये भी नहीं होगा। है भी हमारा प्लुरल है, ये भी नहीं होगा। हमारा ऑप्शन सी राइट हो जाएगा क्योंकि ये हमारा क्या है, सिंगुलर है, तो सिंगुलर भर भर दिए। तो इस तरह से आपका ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। बीस क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर का कंप्लीट करवा दिए। आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब, नहीं है तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।